नमस्कार दोस्तो, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो, आज मैं आपको ये खुशूरत सब गुलदर्स्ता डिजाइन वाला फूल आपको बनाने बताऊंगे तो दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे और पास दी हुई गंटी को दबा दीजे इससे आपको मेरे सारे नए वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पुरंत पहुँच जाएंगे तो चले दोस्तो हम सुरू करते हैं कि आपको ये डिजाइन कैसे बनाना है तो सबसे पहले आप अपने स्वेटर के अनुसार सलाई पर फंदे डालने और फंदा डालने के बाद आपको जैसा बॉर्डर बनाना हो उस तरह का बॉर्डर बना दीजे बॉर्डर बनाने के बाद यहां पर देखे, छे सलाई आपको फश्ट में छे सलाई आपको एक सलाई सीधा और एक सलाई उल्टा पूरी सलाई बनाना है. तो छे सलाई जब यहां पर बन जागा, तो यहां पर देखे, हम छे सलाई सीधा और उल्टा बना दिये हैं. अब देखे हम यहाँ पर डिजाइन बनाएंगे तो हम इस फूल से सीधा में भी डिजाइन बना सकते हैं और इसको हम बीच में लाकर के भी डिजाइन बना सकते हैं तो देखे हम इस पर बीच में इसके देखे बीच में यहाँ पर जब यह फूल बना है इसके सीधा से हम यहाँ पर फूल आउप बनाएंगे तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे तो देखे यह बीच हमारा यहाँ पर है तो हम यहाँ पर से बनाना सुरू करेंगे तो हम ये जो चार फंदा है इसको हम सीधा बना लेंगे या हम इसको इस तरह से ही उतार लेंगे अगर आप सीधा बना करके रखेंगे इसको पल्टाना नहीं पड़ेगा तो देखे यहाँ पर हम सीधा इसको चार फंदा को बना लेंगे और देखे यह हमारा बीच यहां पर है देखे यह मारा बीच का फंदा आएगा तो अब हम यहां से शुरू करेंगे इस फंदा से पहले से यह शुरू करेंगे तो इसको हम जो कलर से हमको फूल बनाना है उस कलर के धागा से हम इसको एक फंदा बिन बेंगे और एक फंदा बिनने के बार देखे ये जो बीच वाला फंदा है ये वाला फंदा इसे छठा सलाई पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छटा सलाई के बीच में यह जो फंदा है, इस जगह हम सलाई को डाल करके यहां से एक फंदा निकालेंगे, देखें, इस तरह से एक बड़ा सा फंदा निकालेंगे, और अब हम दो फंदा को सीधा बना लेंगे, फिर हम उसी फंदा से, जहां से कि हम जिस जाली से फंदा बनाये थे, उसी से निकाल करके एक फंदा इस तरह से और बना लेंगे, अब हम दो फंदा सीधा बना लेंगे, फिर अब फिर देखे एक बार और हम तीन फंदा इस तरह से निकालना है, तो ये तीसरा हम फंदा इस तरह से निकाल लेंगे, तीसरा फंदा निकाल लेंगे, और उसके बाद हम ये तीन फंदा को उतार लेंगे, एक, दो, तीन फंदा को हम यहाँ पर उतार लेंगे, अब ये च तीसरा फंदा के सीधा में जो है छठा फंदा देखे एक दो तीन चार पांच छे चठा जो हमारा सलाई के पास से हम इस तरह से छठा सलाई के नीचे से इस तरह से हम एक फंदा निकालेंगे और दो फंदा हम यहाँ पर सीधा बना देंगे देखे दो फंदा सीधा बना देंगे फिर उसी फंदा से डाल करके एक फंदा और निकाल लेंगे फिर दो फंदा हम यहाँ सीधा बना लेंगे और फिर एक वार यहीं से फिर से डाल के एक फंदा और बना लेंगे देखे इस तरह एक फंदा और बना लेंगे फिर ये तीन फंदा को हम उतार लेंगे इस तरह से जितना भी फूल बनेगा हम इस तरह से बनाते जाएंगे देखे अब यहाँ पर मेरा यहाँ पर तीन फूल बना है नीचे चार फूल बना था अब हमारा यहाँ तीन फूल बना है अब हम देखे यहाँ पर इधर फूल नहीं बनेगा तो इसको हम यहाँ से पलट देंगे और अब देखिए इसको धाग को पीछे करेंगे और यहाँ पर जो फंदा क्या हम नीचे से उठाये हैं और एक फंदा जिसको की हम बिने हैं दोनों को मिला करके हम यहाँ सीधा बना देंगे फिर एक फंदा को सीधा बिन देंगे फिर यहां पर देखिए एक फंदा उठाया हुआ है और एक फंदा बिना हुआ है इस दोनों को मिला करके हम यहां सीधा बना देगे फिर एक फंदा सीधा बना देगे फिर यहां लाश्ट में देखे फुल के लाश्ट में एक फंदा बिना हुआ है और एक फंदा उठाया हुआ है इस दोनों को मिला करके हम इधर सीधा बना देंगे अब हम धागा को आगे कर लेंगे और ये तीन फंदा जो हम उठाए थे पिछले बार इसको फिर से हम ऐसे उठा लेंगे फिर धागा को पीछे करेंगे और ये दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे फिर एक फंदा को सीधा बना लेंगे, फिर दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर दो फंदा का एक फंदा कर देंगे इस तरह से फिर धागा को आगे करेंगे और ये तीन फंदा को उतार लेंगे फिर धागा को पीछे करेंगे और ये जो दो फंदा है इसको हम एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर एक फंदा को सीधा बिन देंगे फिर दो फंदा का एक फंदा बना देंगे फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर दो फंदा का एक फंदा बना देंगे देखे ये हमारा पीछे का साइड बन गया है अब हम इसको यहां से पलट देंगे ये हम बिन रखें पहले से तो इसको हम पलट देंगे और इसको हम पीछे रखेंगे और अब हम यहाँ पर देखे, इसको हम बिन लिये हैं यहाँ तक, अब हम इसको सीधा बनाते जाएंगे, सबको हम यहाँ सीधा पूरी सलाई हम सीधा बना लेंगे, अब 6 सलाई हम सीधा बनाएंगे, और उसके बाद फिर हम यह डिजाइन बनाएंगे, फुल बनाएंगे, तो जो हम दूसरा फुल बनाना शुरू करेंगे तो वो यहां से फूल बनेगा और इधर फिर फूल बनते जाएगा यहां से लेके यहां तक पर हुमारा चार फूल फिर उपर में बन जाएगा तो दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा, कॉमेंट करके बताएं अगर तेखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थेंक यू,